दोस्तों नमस्कार प्यारे दोस्तों आप लोग कैसे हैं आसा करता हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छे धंग से होगे आप लोग का हमारे इस वीडियो पर बहुत बहुत स्वागत है आज हम लोग इस वीडियो में पैमाना पढ़ेंगे पैमाना क्या है पैमाना सबसे तो आज हम लोग इस वीडियो में पढ़ेंगे तौलने वाले पैमाने के बारे में आज पढ़ेंगे तौलने वाले और मापने वाले भी होते हैं तो इस तरह से अपको अगर मालूप हो जाएगा कि मापने वाला या तौल वाला पैमाना जो है। तो दिखिए पैमाना पैमाना का इंगलिस में कहा जाता है मेजरमेंट करने के लिए हमें जिन मातर को क्वाव क्यों पैमाने को मिली ग्राम, सेंटी ग्राम, डेसी ग्राम, डेका ग्राम, हेक्टो ग्राम, किलो ग्राम, मिरिय ग्राम, कुंटल, मिट्री टेन के बारे में हम इन सेंटी डेसी ग्राम डेका हेक्टो तीलो इस तरह से पढ़ा जाता है तो मिली ग्राम को मिली ग्राम को हम यमजी लिखते हैं इसको यमजी लिख देते हैं इस तरह से इसको मिली ग्राम पढ़ा जाता है सेंटी ग्राम है तो सेंटी ग्राम को सी जी लिख दिया जाता है basic gram है तो इसको DCG लिख दिया जाता है decigram हो जाता है और इसी तरह से decadegram है तो इसको लिख दिया जाता DA पृतरुभ समय कंग्वन को इनको इंगलिस मेंज के शार्ड पर में लिखते हैं तो milligram, kilogram को yamge centigram को cg decigram को DCG decadegram को DAG hectogram को leiter में होता है अगर लीटर में रहेगा तो लीटर के पैमाने को आप जानते हैं लीटर का पैमाना है तो इससे हम तरल पदारतों को मापते हैं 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 तरल पदारतों को मापते ह है अगर डेसी लीटर है तो इसको डेका लीटर डीयल लिखते हैं और डेका लीटर है तो इसको डीयल लिखते हैं एक्टो लीटर है तो इसको यचियल लिखते हैं इस तरह से और अगर किलो लीटर है तो इसको के यल लिखते हैं माप का पैमाना अगर होता है तो उसको हम मिली मीटर, सेंटी मीटर, डेसी मीटर, डेका मीटर, हेक्टो मीटर, किलो मीटर में बापते हैं, तो इसी तरह से एगर किलो मीली मीटर है, तो मीली मीटर को हम, हिंदी मीली मीटर यम यम इस तरह से लिखते हैं, सेंटी मीटर, सेंटी मीटर इस तरह से लिखते हैं, इसको साट रो लिखना होता है तो दे मी लिखते हैं और इसको इंगलिस में डी एम लिखते हैं इसी तरह से डे का मीटर है तो डे का मीटर को देखिए डे का मी इस तरह से हिंदी में साट फार में लिखते हैं और हिंदी इंगलिस में जब इसको लिखते हैं तो इसको डी एम लिखते हैं इस जैसे माल लेजिए इस तरह से आपको एक पैमाना देख रहे हैं कि इस तरह का पैमाना है पैमाना देखिए आपको पैमाना याद रहना चाहिए इस पैमाने को आपको याद करना है आतरढ़े पाइमाना दस मिलिग्राम बराबर एक सन्टि ग्राम् दस सेंटि ग्राम बराबर एक द instrumental 10 डिशी ग्राम बराबर एक ग्राम और 10 ग्राम बराबर एक विज़ारे जियार कर दो 20 भ्रकल वुषिभाव मेंटिर हो तक फ़ी तरह इसी कि आपक्षी नगराभर एक दस मेंटे होता, है कीलो मिरिया कुंतल मिटरी टन आप इसको इस तरह से याद कर सकते हैं कि मिली सेंटी डेसी ग्राम डेका हेक्टो कीलो मिरिया कुंतल मिटरी टन की सीड़ी एक बना लो आप इस तरह से गर याद कर लेंगे कि मिली सेंटी डेसी ग्राम डेका हेक्टो कीलो मिरिया कुंतल मिटरी टेन की सीड़ी एक मना लो इस तरह से जब आप इसको याद कर लेंगे जब आप इसको याद कर लेंगे तो आपको किसी भी पैमाने को याद करने में बहुत ही सुब्ध्या होगी, बहुत ही सरलता होगी आप उसको बहुत सी सरल ढंक से निक्याल लेंगे जैसे एक जामपल के लिए चलिए हम बताते हैं कि जैसे माल लेजिए अगर आपको निक्यालना है कि मिली मीटर और सेंटी मीटर में तो आप कैसे इसको निक्यालेंगे तो देखिए यहाँ पर देखिए यह मिली मीटर है आप इसको मिली मीटर यह सेंटी मीटर यह मिली ग्राम सेंटी ग्राम डेसी ग्राम कुछ भी कर सकते हैं तो इस तरह से देखिए मिली यह मिली है और यह सेंटी है और फिर देखिये आगे dec है इसके आगे देखिये gram है इसके बाद देखिये decagram है तो इन सबको आपको जब याद कर लेंगे तो milli zero centi आप जब एक सीड़ी उपर जाएंगे तो जब एक सीड़ी उपर जाएंगे 10 का अंतर होगा तो इस तरह से हो जाएगा अगर इसका मतलब यह हुगा कि एक सेंटी मीटर बरावर कितना हो जाएगा तो एक सेंटी मीटर बरावर हो जाएगा दस मिली मीटर इसी तरह से दस का अंतर है समय अगर आपको डेसी मीटर निक्यालना है तो आप लिखेंगे कि एक decimeter बरावर कितना हो जाएगा एक decimeter बरावर हो जाएगा 10 cm आप जिव जिव उपर जाएगे तो आपको इस तरह से बढ़ता मिलता चला जाएगा इसी तरह से अगर आपको निकलना है कि एक decagram में कितना मिली ग्राम होगा तो आप इसको भी निक्याल सकते हैं या आपको निक्यालना है कि ग्राम में कितना मिली ग्राम होगा तो देखिए आपको क्या करना है देखिए ग्राम है डेसी ग्राम है सेंटी ग्राम है मिली ग्राम है तो मिली ग्राम के पास एक लिखिए और आप ग्राम से देखिए कितने जीरो आप पा रहे हैं ग्राम पर एक जीरो हो गया एक जीरो लगा देंगे डेसी ग्राम पर एक जीरो हो गया सेंटी ग्राम पर एक जीरो हो गया हो गया एक हजार इस तरह से हो गया कितना तो गुड़ा होगा, लेकिन जब चोटे पैमाने से बड़े पैमाने की और चलेंगे, तब भाग होगा, तब बटेम होगा, जैसे आपको निक्यालना है कि एक मिली मीटर या एक मिली ग्राम या एक मिली लीटर में कितने लीटर ग्राम या सिंटी ग्राम या डेसी ग्राम कुछ भी होगा तो आप उसको इस तरह से निकाल सकते हैं जैसे आपको निकालना है कि एक मिली एक मिली लीटर में कितना centi litr होगा तो चूब कि आप नीचे से ऊपर की ओर चल रहे हैं तो वह हो जाएगा एक mili litr بराबर एक बटे दस centi litr तो centi litr में दस बटे में हो जाएगा इसी तरह से अगर आपको निकालना है कि एक myli gram बराबर कितना gram होगा तो एक myli gram बराबर होजाएगा एक बिटे एक हजार gram इस तरह से आपको निकलना है तो आशा करते हैं कि आपको वेडियो पसंदाई होगी प्यारे दोस्तों खर वेडियो अप लोग पसंदाई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और हमारे वीडियो को लाइक करना में कमेंट जरूर कीजिएगा थैंक्यो बेरी मैच